हलो वरण माई नेम इस गिनी और वाचिंग आ निव वीडियो अफ लाटी का रेक्सिरीज करमपुरा निव डेली और आज आपके सामने महिंद्रा थार का ओडियो सेटप लेकर आएं मुए हैं यूपी से स्पेशली कार आई थी हमारे पास एक आउडियो सेटप होने के लिए सर के पास जिनकी एक कार है उनके पास एक पाइनियर का वूफर एक्टिव सा वूफर था बेसिकली उसको उनने रिटेन करा था उसके लावा 30,000 का खर्चा इसके इंदर किया गया जब बात आत है कि हम प्रोड़क्स भी थोड़े से उनको प्रीमियम दे दे और कैसे उनको बजेट में लेकर आएं कि उनका 30,000 में काम हो जाए विकॉज अगर अब प्रीमियम स्पीकर की बात करते हो और एंप्लिफार एड़ करते हो तो 40-50,000 रुपीस अनाम से चलाता है बट क्योंकि थार है अपने आप में एक मतलब समझ लोग कि ऐसी कार है जो शोकीन लोग ही लेते हैं और म्यूजिक क्वालिटी इसकी मैं कहना चाहूँगा कि बहुत काफी हद तक लो है जो हर किसी को सैटिस्वाई नहीं कर पाती है तो इस करके हमने इसके अंदर वूफर जब हम रिटे हुआ है और जे लोडी के कॉंपनेंट्स हमने ऊपर लगाए हुए है मतलब जो को एक्जेल था वो ग्राउंड जी लो का हमने नीचे लगाया स्टॉक पोजिशन बे और स्टॉक पोजिशन बे उपर हमने कॉंपनेंट्स लगाए है विकास वहां पे ट्यूटर की जगा भी मिल जाती है और इन सब को हमने पावर किया हुए साउंड मेगस के फोर्चन अर्टिफायर से ड्यू टो सम लाइट प्रॉब्लम आपको यहां पर पूरा अगर क्लियर नहीं भी नजर आएगा तो एक थोड़ा सा हिंट यहां पर देने की कोशिश हम कर रहे हैं कि जितनी इंटक्ट हो सकती थी उतनी करने के बाद यहां पर हमने एक वूफर को भी रिटेन किया हुआ है और एक कॉम्पनेंट्स और को एक्जिल को लगाया हुआ हुआ है साउंड कॉलिटी इस टू ऑसम जो 30,000 रुपीज के बजट के अंदर हमें मज़ा मिलना चीए था श कॉम्पनेंट्स जेल ऑडियो का बिकॉस क्लारिटी और क्रिस्प कस्टमर की डिमांड थी और एक को एक्जिल हमने स्टॉक पोजिशन जो हमारी यहां पर आती है वही पर हमने लगा कर उसको रिटेन किया हुए और पुराने जो फाइव इंची स्पीकर इसके अंदर आते ह करी और स्कॉष की एंप्लिफायर किट हमने इसके अंदर इंस्टॉल कि हुई है सो दैट आपको वाइरिंग में अगर आप अच्छा पैसा लगाओगे तो वह चीज उतनी ही ज्यादा चलेगी जो प्रोड़क्ट सब लगा रहे अगर वो एक्सपैसिव है और वाइरिंग ह अगाना हमने इसके अंदर एक्टिफ उपर था पुराना वूफर था सर का ही हमने यहां पर रिटेन किया हुए तो सो दैट यहां पर जगा भी कम से कम मिले एर पास हमने उपर की तरफ इसका रखा हुआ यहां पर बलाई यह बेस ट्यूब में था हमने उसको चोटी से एक समयलों की कस्टम किया हुआ है तो दैट थार के अंदर ही आ सके और जो साउंड का रिजल्ट आ रहा है तो आसम और मुझे खुद को मजा आया इसलिए मैं वीडियो शूट करी ऐसा और चोटी वीडियो देखने के लिए हमारे को आप इंस्ट्रागाम पे भी फॉलो करो और थार किया है।